hindikibindi channel में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया था कि अब जो है हम रिवीजन करेंगे और नए पैटर्न को देखते हुए जो ugcnet का नया पैटर्न आया है अभी हमारे सामने, उसको देखते हुए हम टॉपिक्स जो है कवर करेंगे। जो भी अगली परीक्षाएँ होनी है, चाहे वो ugcnet की है, चाहे वो uphesc की है, चाहे वो mppsc की है, तो जो भी है हम इस बार के सिलेबस जो आया था, हमारा सिलेबस तो वही है, लेकिन जो पैटर्न बदला हुआ था उसी के अनुरूप हम डिटेल्स में पढ़ते जाएँगे। तो आज जो है मैं आप सभी को कालिदास कविता बहुत इजी है, व्याख्या करने की यहाँ ज़रूरत नहीं है क्योंकि पहले भी व्याख्या तो कर चुकी हूँ और डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूँगी, तो आप व्याख्या पढ़ लेना। बाकी इसके प्रश्न उत्तर पर जो मुझे लगे कि इससे संबंधित पूछे जा सकते हैं उन प्रश्नों को मैं लेके आई हूँ। तो पहला प्रश्न है, कालिदास कविता किसकी है? तो ये नागार्जुन की कविता है। कालिदास कविता किस काव्य संग्रह में संकलित है? तो ये सतरंगे पंखों वाली में संकलित है। सतरंगे पंखों वाली का प्रकाशन वर्ष क्या है? तो इसका प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी। देखिए, थोड़ा हस्तलिखित ये नोट्स हैं तो थोड़ा आप मैनेज कर लेना क्योंकि राइटिंग को लेके <laughs> क्योंकि थोड़ा सा जो अब, अब मैं कॉपी में ही नोट्स बनाना प्रेफर कर देती हूँ ज़्यादा, पीडीएफ नहीं क्रिएट कर पाती, तो अलग से जो है इस पे, तो इसलिए जो है आपको जो मेरे खुद के बनाए मिलेंगे वो आपको हैंड रिटन ही मिलेंगे, तो आप उन प्रश्नों को देख लीजिएगा थोड़ा सा राइटिंग का। अगला प्रश्न है, इंदुमती के मृत्यु शोक से अज रोया या तुम रोए थे। ये जो, अ, कथन है या पंक्ति है ये किस पर आधारित है? तो ये रघुवंश महाकाव्य के प्रसंग पर आधारित है। तो कालिदास के तीन, अ, महाकाव्यों का इस कविता में जिक्र किया गया है। तो इसकी जो पहली पंक्ति, पहला अनुच्छेद जो है वो कालिदास के महाकाव्य रघुवंश पर आधारित है। तो यहाँ अलग-अलग प्रकार से प्रश्न पूछा जा सकता है। ये भी पूछ सकते हैं कि ये पंक्ति किस पर आधारित है, कौन सी कविता की ये पंक्तियाँ हैं, तो ये कालिदास की पंक्तियाँ हैं, ये तो आपको क्लियर है। लेकिन, अ, ये कौन से अनुच्छेद में है ये भी पूछ सकते हैं। तो ये पहले अनुच्छेद में ही है आपका ये प्रश्न जो है पहले अनुच्छेद में। कुछ प्रश्न मैंने नहीं लिए हैं, वो यहाँ आपको क्लियर कर देती हूँ इन प्रश्नों के साथ ही। तो ये प्रश्न कहाँ पर आएगा? अनुच्छेद एक में ये पंक्ति आती है।
और किस पर आधारित है? तो कालिदास कृत रघुवंश महाकाव्य के प्रसंग पर आधारित है। कालिदास का दूसरा प्रसंग किसके विषय में है? तो कालिदास कविता में जो दूसरा प्रसंग है वो कामदेव और रति के विषय में है। पहला प्रसंग किसके विषय में है? इंदुमती और अज के विषय में। प्रश्न कहीं से भी कुछ भी बन सकता है, तो यहाँ वो भी प्रश्न बन सकता है कि पहली पंक्ति किस पर आधारित है? इंदुमती और अज पे। दूसरी पंक्ति कामदेव और रति के विषय में है। और ये जो दूसरा अनुच्छेद है इसका, वो किस महाकाव्य पर आधारित है? पहला रघुवंश पर, दूसरा कुमार संभव पर आधारित है, जिसमें कामदेव और रति के विषय में बताया गया है। कालिदास का तीसरा अनुच्छेद किस महाकाव्य पर आधारित है? तो ये मेघदूत महाकाव्य पर आधारित है। तो तीनों ही आपको पता चल गए कि कौन-कौन से पे आधारित है, रघुवंश, कुमार संभव और फिर मेघदूत, इन तीन पे आधारित है। तीसरे अनुच्छेद में क्या वर्णित है? पहले में आपने देखा अज और इंदुमती का वर्णन है, ये ध्यान में रखिएगा। देखिए जैसे कि इस बारी पैटर्न था कि अनुक्रम पूछा गया था, आ, तो हो सकता है, तो जैसे कि आपको पता है कि अनुक्रम पूछे गए हैं, तो यहाँ पे मैं अनुक्रम ही बता रही हूँ कि पहले में इंदुमती और अज का वर्णन है, दूसरे में कामदेव और रति का वर्णन है, और तीसरे अनुच्छेद में क्या वर्णित है? यक्ष और उसके विरह का वर्णन है। तो यह तीनों आपको पता चल गए। अब यहाँ पे ये पंक्ति बीच से भी उठा के दे देते हैं कि वर्षा ऋतु की स्निग्ध भूमिका प्रथम दिवस आषाढ़ मास का। तो ये कविता की पंक्तियाँ किसकी है? तो आपको हो सकता है बीच से उठा के पंक्ति दे दे, तो ये कालिदास कविता की पंक्तियाँ हैं। अब एक और चीज़ यहाँ इस प्रश्न से बनता है कि ये जो पंक्ति है वर्षा ऋतु की स्निग्ध भूमिका प्रथम दिवस आषाढ़ मास का, ये किस अनुच्छेद से ली गई है? तो इसमें आपने तीन अनुच्छेद देखे, पहला, दूसरा और तीसरा। तो ये किस अनुच्छेद से ली गई है? तो ये तीसरे अनुच्छेद जिसमें आपको यक्ष और उसके विरह के बारे में पता चलता है, उससे ली गई है। अब इसमें एक और चीज़ देखने को मिलती है कि नागार्जुन की यह कविता किसकी पंक्तियों को सार्थक करती है? तो ये सुमित्रानंदन पंत की जो पंक्तियां हैं उसको सार्थक करती है। अब वो पंक्ति कौन सी है सुमित्रानंदन पंत की जिसको ये कविता कालिदास कविता सार्थक करती है? तो वो पंक्ति है वियोगी होगा पहला कवि आह से उपजा होगा। तो इस प्रकार से जो है उससे तो दोनों ही प्रश्न इस पर आधारित हो गए।
अब यहाँ पे हो सकता है आपको एक प्रश्न इस ऐसा भी करके पूछ ले कि नागार्जुन की कविता कालिदास में कालिदास के किन महाकाव्य का वर्णन नहीं है? तो तीन महाकाव्यों का इसमें वर्णन है, रघुवंश, कुमार संभव और मेघदूत। ऋतु संहार का नहीं है या कोई और अन्य रचना दे दे कि किसका वर्णन नहीं है, तो इस चीज़ का ध्यान में रखिएगा कि किसका वर्णन है और किसका वर्णन नहीं है। यह प्रश्न इस पे भी बन जाएगा। अब एक और चीज़, अगला प्रश्न है कि कालिदास कविता में कितने परिच्छेद हैं? तो इस कविता में तीन परिच्छेद जो है हमें देखने को मिलते हैं। तो ये चीज़ हो गई, कितने परिच्छेद हैं? तीन परिच्छेद। पहले परिच्छेद में कितनी पंक्ति है? जिसमें अज और इंदुमती का वर्णन है, उसमें चार पंक्ति है। दूसरा परिच्छेद जिसमें कामदेव और रति का वर्णन है, उसमें आठ पंक्तियाँ हैं। तीसरा परिच्छेद जिसमें यक्ष का विरह वर्णन है, उसमें सत्रह पंक्ति है। तो ये तीनों चीज़ें आपको क्लियर हो गई। देखो छोटी छोटी चीज़ें हैं पर बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब यहाँ पे अगला प्रश्न है, यहाँ पे प्रश्न इस प्रकार से ही पूछ सकते हैं कि अज किसकी मृत्यु शोक पर रोए थे? कालिदास कविता के आधार पर बताइए। तो ये इंदुमती की मृत्यु शोक पर रोए थे। रति करुण विलाप क्यों करती है? दूसरे प्रसंग में है, तो क्यों करती है? तो कामदेव के भस्म हो जाने पर। अब इनका तीसरा जो महाकाव्य है मेघदूत, वो किस प्रकार का काव्य है? तो वो विरह का काव्य है जिसमें यक्ष के विरह का वर्णन है। अब यहाँ पे इसकी पंक्ति भी उठा के दे सकते हैं कि कालिदास सच सच बतलाना पंक्ति किसकी है? तो ये नागार्जुन की पंक्तियां हैं कालिदास कविता से। बादलों का वर्णन करते हुए कवि नागार्जुन को कालिदास की याद क्यों आती है? तो कालिदास ने मेघदूत में यक्ष, कालिदास के जो मेघदूत है महाकाव्य, उसमें यक्ष ने बादलों को दूत बनाकर अपनी पत्नी के पास भेजा था। तो कालिदास कविता में यक्ष प्रसंग में किस माह का वर्णन है? तो इसमें कौन से माह का वर्णन है कि आषाढ़ माह के शुरू होते ही, यानी वर्षा ऋतु का प्रारंभ आषाढ़ मास से होता है, उसके प्रारंभ होते ही उसको अपनी पत्नी की याद आती है। यहाँ आपको हो सकता है बीच का प्रसंग पंक्ति उठा के दे दे कि अमल धवल गिरी के शिखरों पर, ये पंक्ति किसकी है, किस कविता से ली गई है? तो ये कालिदास कविता नागार्जुन की पंक्तियां हैं। अगला है यक्ष कहाँ खड़ा होता है? तो चित्रकूट के शिखर पर खड़ा होके जो है बादलों से बात करता है जाने के लिए। अब देखिए यहाँ पे अब जैसे कि अनुक्रम लगाने के लिए आया था पंक्ति पे, तो यहाँ पे देखिए मैंने अनुक्रम अनुसार थोड़ा सा पंक्ति बीच बीच का उठा लिया है, तो आप उनको भी देख लें। तो इंदुमती के मृत्यु शोक से अज रोया या तुम रोए थे। दूसरी पंक्ति शुरू होगी शिवजी की तीसरी आंख से। फिर उसी की दूसरी जो अनुच्छेद है उसकी पंक्ति है रति का क्रंदन सुन आंखों से। आगे है तीसरी पंक्ति में वर्षा ऋतु की स्निग्ध भूमिका। फिर है विधुर यक्ष का मन जब उचटा अमल धवल गिरि के शिखरों पर। तो इस प्रकार से इसका ये अनुक्रम है। तो प्रश्न आपको किसी भी तरीके से घुमा के पूछ सकते हैं। तो यहाँ आज मैंने कालिदास कविता के प्रश्नों को लिया है और नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक पर मैं कोई और चीज़ जो है, कोई और कविता जो है ले लूँगी। आप सभी को ये कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। किसी टॉपिक पर चाहते हैं कि जल्दी वीडियो बनाया जाए तो वह भी कमेंट ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।